गंभीर ने गुस्से में लिख दी कोहली के संन्यास की तारीख, कहीं गंभीर और कोहली के मनमुटाव में डूब न जाए टीम इंडिया की नैया अब होगी सबसे बड़ी परीक्षा, कोहली जीतेंगे या गौतम। जय शाह भी पड़ गए सोच में तो अचानक रोहित शर्मा के उड़े होश, राहुल द्रविड़ ने समझाया लेकिन जिद पर अड़े कोहली ने कर दिया ऐसा काम, गंभीर हो गए गुस्से से लाल। लड़ते थे, फबतियाँ कसते थे, विराट और गंभीर के बीच हुई लड़ाई की कहानी जैसे ही नेहरा सर ने बताई, खुल गया दोनों के रिश्तों का राज। कोहली और गंभीर के रिश्ते कैसे हैं हम बताएँगे आज। बीच मैदान पर जब 25-25 कैमरे लगे थे तभी गौतम गंभीर ने कहा कि विराट कोहली को समझा लो, विराट हमारे प्लेयर को गालियाँ दे रहा है। अचानक श्रीलंका से ये बातें निकलकर क्यों सामने आ रही है और अचानक जय शाह की टेंशन क्यों बढ़ गई? एक इंटरव्यू ने टीम इंडिया के भीतर क्या चल रहा है इसकी पूरी जानकारी सामने ला दी है। हालाँकि गौतम गंभीर और विराट कोहली के बीच रिश्ते अच्छे नहीं है, करीब डेढ़ साल पहले ही ये बात पता चल चुकी थी। हाल ही में कोहली ने कहा था कि वो टीम इंडिया के फ्यूचर को देखते हुए गौतम गंभीर के साथ अपने सारे पुराने गिले शिकवे भुलाने को तैयार है और गौतम गंभीर ने बीसीसीआई को भरोसा दिया कि वो कोहली के साथ साथ अपनी सारी शिकायतें दूर कर चुके हैं। दोनों के बीच रिश्ते अच्छे हो गए, लेकिन हाल ही में नेहरा सर यानी कि आशीष नेहरा ने एक बड़ा खुलासा किया। आशीष नेहरा के मुताबिक लड़ाई झगड़े एक दूसरे को फप्तियाँ कसी गई। गौतम गंभीर और विराट कोहली के बीच ये सब कुछ हुआ। कम से कम ड्रेसिंग रूम के बाहर बैठे लोगों के बीच ऐसा ही लगता है कि दोनों आपस में हमेशा ही लड़ते होंगे, लेकिन असलियत क्या है ये आशीष नेहरा ने खुलासा किया। टीम इंडिया इस वक्त श्रीलंका में और गौतम गंभीर ने कोच के तौर पर अपना पद संभाल लिया, लेकिन इसी बीच गौतम गंभीर और विराट कोहली के रिश्तों के बारे में बड़ा खुलासा किया गया। आशीष नेहरा ने यह खुलासा किया है। दोनों की लड़ाई पर एक बहुत बड़ी बात पता चल गई। हालाँकि अपने रिश्ते पर खुलकर बोलने से गौतम गंभीर बचते नजर आए, लेकिन उन्होंने इतना तो इशारा कर दिया कि मैदान पर बढ़ने के बाद भी गौतम गंभीर और विराट कोहली के बीच टेक्स्ट मैसेज पर बात होती थी और दोनों का घर आना जाना भी होता था। हालाँकि गंभीर ने कुछ और ज्यादा नहीं बताया, लेकिन उन दोनों के रिश्तों पर खुलकर बात की आशीष नेहरा ने। नेहरा का मानना है कि ड्रेसिंग रूम के अंदर इन दोनों के बीच किसी तरह का मतभेद नहीं रहेगा। नेहरा ने कहा कि गंभीर और कोहली दोनों ही काफी जुनूनी और जब वो दोनों ड्रेसिंग रूम में होंगे तो टीम के लिए एकजुट होंगे। नेहरा ने खुलासा किया कि कोहली और गंभीर दोनों जुनूनी व्यक्ति हैं। जब भी दोनों टीम के लिए खेले हैं तो इन्होंने विपक्षी टीम को परेशान किया। जब वो ड्रेसिंग रूम में साथ होंगे तो वो एक साथ रहेंगे और टीम के लिए एकजुट होंगे। कोहली के पास 16-17 साल का अनुभव है और गंभीर भी काफी अनुभवी हैं। बाहर क्या हो रहा है उसे लोग याद करते हैं। यह सिर्फ कोहली और गंभीर को लेकर नहीं है, ऐसे कई खिलाड़ी हैं जो अतीत में मैदान पर एक दूसरे से भिड़े, लेकिन जब वो टीम के लिए एक साथ खेले तो एक खिलाड़ी कोच या सीनियर खिलाड़ी के तौर पर अच्छा खेले। हालाँकि आशीष नेहरा ने जब गौतम गंभीर और कोहली के रिश्तों को लेकर खुलासा किया तब उनके लिए खुद एक बुरी खबर आ गई। दरअसल आईपीएल 2025 से पहले नेहरा को लेकर काफी बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहाँ गुजरात टाइटंस के director of cricket Vikram Solanki और उनके head coach Ashish Nehra franchise छोड़ने का मन बना चुके हैं। इस सीजन से पहले गुजरात की टीम यह बड़े बदलाव कर सकती है।
इसी बीच खबर सामने निकल कर आ रही है कि जहाँ भारत के स्टार खिलाड़ी युवराज सिंह गुजरात टाइटंस के अगले हेड कोच बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो आशीष नेहरा को गुजरात के कोच के पद से हाथ धोना पड़ सकता है। हालाँकि आशीष नेहरा कहां जाएँगे अभी तक इस बात की खबर नहीं है और इस खबर की भी आधिकारिक पुष्टि नहीं है कि नेहरा छोड़ ही रहे हैं। हालाँकि अभी भी बातचीत चल रही है, लेकिन इस बार कोचिंग स्टाफ में बड़े बदलाव आपको गुजरात की टीम में दिख सकते हैं। इससे पहले उनके मेंटोर गैरी कर्स्टन भी अपना रोल छोड़ चुके हैं और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ जुड़ गए। गुजरात टाइटंस ने साल 2022 में आईपीएल में डेब्यू किया। गुजरात टाइटंस ने अपने शुरुआती सीजन से ही सभी को इंप्रेस किया था, जहाँ पहले ही सीजन में उन्होंने खिताब अपने नाम किया, वहीं अगले सीजन में फाइनल खेला था। हालाँकि पिछला सीजन गुजरात के लिए अच्छा नहीं था, जहाँ वो क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। वहीं टीम में संतुलन भी नजर नहीं आ रहा था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उनके कप्तान हार्दिक पांड्या ने फ्रेंचाइज बदल दी थी। वहीं शुभमन गिल जैसा नया और युवा कप्तान बनाया गया और प्रदर्शन में गिरावट आ गई। खैर, अब आपके हिसाब से गर्म खून वाले कोहली और गंभीर में बन पाएगी या नहीं? क्या दोनों मिलकर टीम इंडिया को आगे बढ़ा पाएँगे? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ।